Hello friends, Dishu food hub में आपका स्वागत है। मैं दीक्षा, आज मैं बनाऊंगी Badammilkshake, जो कि गर्मियों के सीज़न में लोगों को बहुत पसंद आता है। तो आइए अब शुरू करते हैं Badammilkshake बनाना।
Badamshake बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है लगभग पंद्रह से बीस बादाम और इसको अब हम पानी में भिगो देंगे। इसे हम चार से पाँच घंटे के लिए भिगोएंगे। आप इसे ओवरनाइट भी भिगो सकते हैं।
जो हमने बादाम भिगोया था, अब इसे मैंने पील कर लिया है। अब इसका हम पेस्ट तैयार करेंगे। हम एक ग्राइंडिंग जार लेकर के इसमें इसमें जो हमारा बादाम है उसे ऐड करेंगे और हाफ कप हम हल्का गर्म मिल्क ऐड करेंगे। मिल्क की जगह पे आप वाटर भी यूज कर सकते हैं।
अब इसका हम पेस्ट तैयार कर लेंगे।
ये हमारा पेस्ट अब तैयार हो गया है, इसे हम साइड में रख देंगे। वन टेबल स्पून मैंने इसमें कस्टर्ड पाउडर लिया है और इसमें हम हाफ कप मिल्क को ऐड करके उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस प्रोसेस को करने से हमारे मिल्क में जो है लम्स नहीं पड़ते हैं। अब हमें वन लीटर मिल्क लेकर के उसे हमें गैस पर रख कर के मीडियम फ्लेम पर बॉईल करना है।
ये हमारा जो मिल्क है ये बॉईल हो रहा है। अब इसमें हम अपनी शुगर को ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने सिक्स टेबल स्पून शुगर ली है और आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। शुगर ऐड करके हमें इसे दो मिनट तक पकाना है। ये देखिए, और अब हमें इसमें अपने कस्टर्ड पाउडर ऐड करना है। जो हमने कस्टर्ड पाउडर लिया था उसे अब हम ऐड कर देंगे।
कस्टर्ड पाउडर ऐड करके हमें इसे दस से पंद्रह मिनट तक बॉईल करना है। ये देखिए, लगभग हमारे दस मिनट हो गए हैं और ये जो मिल्क है ये थोड़ा थिक हो गया है। अब हमने जो बादाम का पेस्ट बनाया था उसे हम ऐड करेंगे।
पेस्ट को ऐड करके हमें फाइव मिनट्स इसे और बॉईल करना है।
ये फाइव मिनट हो गए हैं, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ा थिक हो गई है। अब वन पिंच इसमें सेफ्रॉन ऐड करेंगे। सेफ्रॉन ऐड करके इसे हमें फाइव मिनट और बॉईल करना है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी थिक हो गई है। अब हम अपनी गैस को ऑफ़ कर देंगे।
अब इसे 20 से 25 मिनट तक हम नॉर्मल टेम्परेचर पर रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा Milkshake है ये बिल्कुल थिक हो गया है और ये बिल्कुल नॉर्मल है। अब ये बहुत ये गर्मी का सीज़न है फ्रेंड, तो इसे बिल्कुल जब तक ठंडा ठंडा ना पिए तब तक तो बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा इसे पीने में। तो इसे ठंडा करने के लिए हम इसे एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। ये देखिए इसे मैंने फ्रिज से निकाल लिया है, यह बिल्कुल ठंडा है। इसे हम किसी ग्लास में निकाल लेंगे। मैंने ये पाँच छः बादाम लेकर के इसे छोटे छोटे कट कर लिया है। अब हम जब अपना Badammilkshake ग्लास में निकालेंगे तो ऊपर से इसे डाल करके उसे डेकोरेट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, मैंने इस पे ऊपर से बादाम डाल करके इसे डेकोरेट कर लिया है। अब ये बिल्कुल रेडी है।
ये देखिए फ्रेंड, मेरा Badamshake रेडी हो गया है। अब हम इसे ठंडा ठंडा कूल कूल पियेंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.